तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में गद्दार गैंग का प्रेम आतंकी को लेकर छलका, तो उधर पाकिस्तानी जनरल को झप्पी देने वाले कांग्रेस नेता और पंजाब सरकार के मंत्री Navjot Singh Sidhu ने भी फिर से Pakistan प्रेम खुलकर दिखाया है। Kasauli में लिटरेचर फेस्टिवल के दौरान हुए सवाल पर Navjot Singh Sidhu ये कहते नजर आए कि Pakistan उन्हें अपना सा लगता है।
Well, if I go to Tamil Nadu, Paji, I don't understand the language. There's just one or two words. But if I go to Pakistan, the language is the same. ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਭਰਵੀਆਂ ਤੁਸੀਂ you abuse ten times in English and you abuse once in Punjabi, you, you know, it, it, it overpowers everything.
Sidhu यहीं नहीं रुके, उन्होंने Pakistan यात्रा के दौरान पाकिस्तानी सेनाध्यक्ष Qamar Bajwa को गले लगाने को सही ठहराया और कहा कि झप्पियां क्या, मैं पप्पियां भी देने को तैयार हूं।
You know, they've reiterated, they've said it four hundred times that ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਹਾਂ Kartarpur ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਲਾਂਘਾ ਖੋਲਣ ਲਈ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਜੱਫੀ ਵਿੱਚ ਪੱਪੀ ਪਾਉਂਗਾ ਦੁਬਾਰਾ।
इसी साल अगस्त में Imran Khan के शपथ ग्रहण में sidhu ने विवादित झप्पी दी थी, जिसने कांग्रेस को बैकफुट पर ढकेल दिया था।
हिंदुस्तान में रहकर Pakistan के एजेंट की तरह प्रचार करने की बजाय आप खुद ही Pakistan क्यों नहीं चले जाते? आपको Pakistan ही चले जाना चाहिए।
सब उसमें अलग नहीं है, सभी इस बात में तो सबकी राय एक है, लेकिन ये भी उनको एज मिनिस्टर कहना चाहिए कि जो टेरर को सपोर्ट करना Pakistan बंद करे, इस बात पे चुप क्यों रहते हैं? ये उनका टैक्टफुल तरीका जो है, ये देश के लिए एक मिनिस्टर होते हुए ये बात अच्छी थी।
अब उन्होंने क्या कहा, किस तर्ज में कहा, कभी कभी आदमी विशेषण लगाने के चक्कर में चीज़ों को अति विशेष बना देता है।
तो sidhu का बयान क्यों कांग्रेस को भारी पड़ सकता है, अब ये समझना जरूरी है। आइए समझ लेते हैं, क्योंकि sidhu के झप्पी वाले बयान से कांग्रेस ने जैसे तैसे पीछा छुड़ाया था, अब दोबारा Pakistan से अपनाकर अपनापन जताकर sidhu ने कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। और आपको बताएं, दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा और विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस के स्टार प्रचारकों की लिस्ट में शामिल हैं sidhu, और बीजेपी जवानों के साथ Pakistan की बर्बरता का हवाला देकर sidhu के साथ कांग्रेस को घेरेगी। ऐसे में sidhu के बयान से यह संदेश भी जाता है कि कांग्रेस उन पर लगाम कसने में नाकाम है।